दोस्तों नमस्कार। अभी तक हमने जनसंख्या वृद्धि के बारे में कुछ सिद्धांत पढ़े हैं, जिसमें सबसे पहले हमने माल्थस का सिद्धांत पढ़ा है। तो माल्थस का सिद्धांत बहुत ही वैज्ञानिक नहीं है, क्योंकि ये थोड़े बीच में यानी कि यूरोपीय कुछ देशों का अध्ययन करके ही माल्थस ने दिया था। इस सिद्धांत में बहुत ही विसंगतियां रहीं और ये सिद्धांत वैज्ञानिक तरीके से सही नहीं है। लेकिन आगे चलकर के विद्वानों ने जो जनसंख्या है उसके बारे में जब अध्ययन करना शुरू किया तो उसमें फिर जो दो वैज्ञानिकों ने एक जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत प्रस्तुत किया, जिसमें डब्ल्यू एम थॉम्पसन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में और एफ डब्ल्यू नोरस्टीन नामक ये वैज्ञानिक जो हैं, इन्होंने 1945 ईस्वी में ये जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत दिया है। तो इस सिद्धांत का जो अध्ययन क्षेत्र है, यानी कि ये सिद्धांत बहुत ही अधिक क्षेत्र पर अध्ययन करने के बाद दिया गया, जिसमें कि यूरोप के सभी देश शामिल थे और ऑस्ट्रेलिया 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 तथा अमेरिका, इन देशों का अध्ययन करने के बाद इस सिद्धांत को दिया गया। इसलिए ये सिद्धांत बहुत ही वैज्ञानिक सिद्धांत है और ये सिद्धांत जो है वो समझ लेना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अर्थशास्त्र और भूगोल के विद्यार्थियों को इस सिद्धांत का सामना करना ही पड़ता है और परीक्षाओं में भी ये सिद्धांत पूछा जाता है। और वैसे भी हमारी सामाजिक योजनाएं हैं उनमें लागू करने के लिए और देश के विकास और हमारी जनसंख्या के आकार के बारे में ये सिद्धांत स्पष्टता संकेत देता है। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि ये सिद्धांत क्या है। तो ये सिद्धांत जन्म दर, मृत्यु दर व सामाजिक आर्थिक उन्नति के सह संबंध को प्रदर्शित करता है। यानी कि इस सिद्धांत द्वारा जन्म दर, मृत्यु दर के परिवर्तन तथा सामाजिक आर्थिक परिवर्तनों के बारे में इस सिद्धांत में अध्ययन किया जाता है। तो इस सिद्धांत की प्रमुख परिकल्पनाएं यानी कि हाइपोथेसिस हैं, यानी इस सिद्धांत में तीन परिकल्पनाएं की गई हैं जो कि इस तरीके से हैं कि जनन क्षमता यानी कि प्रजनन क्षमता में ह्रास से पूर्व मृत्यु दर में कमी आती है, यानी जो प्रजनन क्षमता है उसमें कमी आने से पहले मृत्यु दर में कमी आ जाती है। मृत्यु दर से तालमेल रखने के लिए प्रजनन दर अंततः कम हो जाती है। जब मृत्यु दर कम होती है तो प्रजनन दर कम हो जाती है। किसी समाज का आर्थिक सामाजिक परिवर्तन उसके जनांकिकीय रूपांतरण के साथ होता है, यानी जनांकिकीय रूपांतरण जैसा होता है वैसा ही आर्थिक सामाजिक परिवर्तन भी होता है और इस आर्थिक सामाजिक परिवर्तन और जनांकिकीय रूपांतरण में जो है वो सहसंबंध है। तो दोस्तों यहाँ पर देखने की बात ये है कि जन्म दर यानी कि प्रजनन क्षमता और मृत्यु दर के जो जन्म दर है वो प्रति एक हजार व्यक्तियों पर व्यक्तियों पर यानी कि इसमें पुरुष और महिला दोनों शामिल होते हैं, एक हजार व्यक्तियों पर जीवित शिशुओं की संख्या होती है संख्या होती है। वहीं मृत्यु दर ये जो है वो है जन्म दर और मृत्यु दर एक हजार व्यक्तियों में मरने वाले व्यक्तियों की संख्या, इसमें महिला पुरुष दोनों ही शामिल होते हैं और ये जो है वो प्रतिवर्ष होती है, यानी कि ये प्रतिवर्ष के अनुसार आंकड़े लगाए जाते हैं। यानी प्रतिवर्ष एक समाज में एक हजार पुरुषों के सापेक्ष जितने शिशु जन्म लेते हैं और जितने शिशु वो जीवित रहते हैं और जितने व्यक्ति एक हजार पुरुषों में मर जाते हैं उसे मृत्यु दर कहते हैं। तो ये जन्म दर और मृत्यु दर जो है वो इस हिसाब से होती है। वहीं हमारा ये सिद्धांत एक ग्राफ के द्वारा समझाया गया है। तो इस ग्राफ के द्वारा हम देख लेते हैं कि हमने इस एक्स पर जो है वो जन्म दर और मृत्यु दर ली है प्रतिवर्ष प्रति हजार में। वहीं हमारा ये जो अक्ष है इस पर हमने समय लिया है, यानी कि जैसे जैसे समय बढ़ता है वैसे ही जनांकिकी संक्रमण में परिवर्तन होता है और ये रेखाएँ जो हैं वो अपने हिसाब से चलती हैं, यानी कि किस तरीके से चलती हैं इन्हें हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये जो हरे रंग से दिखाई गई ये रेखा है, इस रेखा को हम जन्म दर के रूप में दिखाते हैं, यानी कि ये जो है वो जन्म दर है। पहले जन्म दर बढ़ती और घटती है कुछ इस हिसाब से, फिर ये जन्म दर लगभग सामान्य होकर और फिर ये नीचे चली जाती है, यानी कि कम हो जाती है, फिर ये बहुत ही कम पर बनी रहती है। वहीं मृत्यु दर जो है पहले ये अधिक होती है और अधिक होने के बाद ये फिर कम होना शुरू होती है और कम हो होते और ये फिर सामान्य सी हो जाती है और फिर ये आगे सीधी रेखा जैसी दिखाई देती है। तो अब बात ये है कि ये जन्म दर कैसे कम होती है और ये मृत्यु दर कैसे कम होती है। तो दोस्तों जब हमारा यानी कि समाज अविकसित होता है तो यहाँ ये प्रथम अवस्था है, इसमें अविकसित समाज होता है।
और ज़्यादातर लोग कृषि कार्य करते हैं और यहाँ शिक्षा कतई नहीं होती है, यानी कि अशिक्षित समाज होता है। और ये जंगलों में जैसे खेती के कार्य में और जंगल में जो रहने वाले व्यवसाय हैं उनमें संलग्न होते हैं। तो इस तरीके के जब लोग होते हैं, यानी कि ऐसा जब समाज होता है तो वहाँ पर उच्च दर अधिक होती है, जन्म दर जो है वो ऊँची होती है, यानी कि बच्चे पैदा कर लेते हैं और समाज में बच्चे पैदा करना ही एकमात्र उद्देश्य होता है। और जिस समाज में जितने ज़्यादा अधिक बच्चे होते हैं उसकी उतनी ही ज़्यादा इज्जत होती है, यानी कि यहाँ पर बहुत ही बड़े बड़े संयुक्त परिवार भी होते हैं। तो उन संयुक्त परिवारों में जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ती है, यानी कि बहुत अधिक बच्चों का जन्म होता है। वहीं यहाँ पर जो है वो चिकित्सा सुविधाएँ भी बहुत ही कम होती हैं, यानी कि लोगों को जब शिक्षा नहीं होती है तो स्वास्थ्य के बारे में चेतना भी कम होती है। तो किस तरीके से स्वस्थ रहा जाए और कैसे स्वस्थ जीवन जिया जाए इस बारे में भी कुछ पता नहीं होता है, तो इसलिए मृत्यु दर भी ऊँची रहती है। तो ये लगभग पैंतीस से ऊपर होती है, यानी कि एक हज़ार पर पैंतीस पुरुष और इससे अधिक भी जन्म भी लेते हैं और इससे अधिक मर भी जाते हैं प्रतिवर्ष के हिसाब से। तो इस तरीके से फिर जब समाज में थोड़ी थोड़ी चेतना आती है और समाज एक दूसरे को समझना शुरू करता है और फिर शिक्षा का जब प्रसार होता है, तो जैसे ही शिक्षा का प्रसार होता है वैसे ही स्वास्थ्य सुविधाएँ कुछ बढ़ती हैं, तो ये हमारी दूसरी अवस्था शुरू हो जाती है। तो इस दूसरी अवस्था में जैसे ही स्वास्थ्य सुविधाएँ बढ़ेंगी और आदमी को ज़िंदगी जीने के नियम के बारे में पता होगा और चिकित्सीय सुविधाएँ अच्छी होगी तो मृत्यु दर में एकदम ह्रास आएगा, यानी कि मृत्यु दर कम हो जाएगी। तो जैसे ही मृत्यु दर कम होगी लेकिन जन्म दर अभी भी लगभग वैसी ही बनी रहती है। तो जब जन्म दर और मृत्यु दर में फासला बढ़ जाता है तो जनसंख्या में एकदम तीव्र वृद्धि होती है, यानी जनसंख्या तेज़ी के साथ ऊपर बढ़ती है। तो इस ये दूसरी अवस्था होती है जिसमें कि जनसंख्या तेज़ी के साथ ऊपर बढ़ती है और मृत्यु दर कम हो जाती है, जन्म दर अधिक रहती है। तो इसलिए यहाँ पर जनसंख्या तेज़ी के साथ बढ़ती है। फिर कोई समाज तीसरी अवस्था में जब प्रवेश करता है तो वहाँ पर जन्म दर भी कम हो जाती है, यानी कि अब समाज में शिक्षा का प्रसार हो जाता है तो लोग जो है वो एकल परिवार यानी संयुक्त परिवार टूटने लगते हैं और एकल परिवार आ जाते हैं। तो एकल परिवार आ जाते हैं तो जिम्मेदारी बच्चों की अधिक बढ़ जाती है, यानी कि बच्चों पर खर्चा और आमदनी, इससे लोग सोचने लगते हैं कि बच्चे पालने में जो खर्च होगा वो स्वयं ही उठाना पड़ता है, क्योंकि इससे पहले जो है वो संयुक्त परिवार होते हैं तो परिवार मिलकर उसका वजन उठाता है तो आदमी को महसूस नहीं होता। एकल परिवार हो जाते हैं तो उसमें जो है कि मनुष्य को स्वयं ही ये जिम्मेदारी निभानी पड़ती है, तो वो बच्चों की परवरिश के जो झंझट होता है उन्हें उस पचड़े में नहीं पड़ना चाहता है, इसलिए कम बच्चे पैदा होते हैं। तो ये जन्म दर भी तेज़ी से घटने शुरू हो जाती है। तो ये तीसरी अवस्था है और इसके बाद में ये चतुर्थ अवस्था आती है। तो इस चतुर्थ अवस्था में जन्म दर और मृत्यु दर लगभग सामान्य सी हो जाती हैं और इसमें जो है वो जनसंख्या लगभग एक स्थिर हो जाती है, यानी कि निम्न जन्म दर होती है और जनसंख्या स्थिर रहती है और ये जनसंख्या कम वृद्धि होती है, यानी कि यहाँ पर एक जनसंख्या का स्थिरांक जो है वो देखा जाता है। उसके बाद में जब पांचवी अवस्था आती है तो इसमें जनसंख्या का स्थिरांक या बच्चों की पैदावार और कम हो जाती है, यानी कि यहाँ पर लोग जो है वो आलीशान जीवन जीना पसंद करते हैं और शादी ब्याह के बारे में भी कम सोचते हैं और शादियाँ जो है यहाँ पर बहुत ही लेट होती हैं। तो इस तरह से यहाँ पर प्रजनन दर और कम हो जाती है और समाज में जो जनसंख्या है वो कम होने लगती है। तो दोस्तों, ये देखा गया है कि समाज हमारे जो विभिन्न देश हैं और उनका जो आर्थिक और सामाजिक उन्नति हुई है उस हिसाब से ये जो है वो पांच अवस्थाएं प्राप्त होती हैं। इन्हें जनांकिकीय संक्रमण की अवस्थाओं के नाम से जाना जाता है। तो ये पांच अवस्थाएं इस सिद्धांत के हैं, जनांकिकीय संक्रमण की अवस्थाएं। और आजकल हमारे संसार में ज़्यादातर ये सिद्धांत जो है बहुत अधिक प्रचलित है और इस सिद्धांत के अनुसार ही समाज को देखा जाता है। जैसे कि कुछ अविकसित देश वर्तमान समय में यदि देखा जाए तो संसार का कोई भी देश ऐसा नहीं है जो कि इस प्रथम अवस्था में हो, लेकिन हाँ, आज से 200 साल पहले या 300 साल पहले लगभग सभी देश इसी अवस्था में थे। और इसमें जब यूरोपीय देश में उन्नति हुई तो ये अवस्थाएं जो हैं वो बदलती गईं। आज विकासशील जो देश हैं, जैसे कि भारत देश है, वो तीसरी अवस्था में ये प्रवेश करने वाला है या कि प्रवेश कर गया है, तो ये तीसरी अवस्था के आसपास खड़ा है। वहीं कुछ और अविकसित देश यानी कि विकासशील देश हैं वो दूसरी या तीसरी अवस्था में हैं, जबकि विकसित देश इस चतुर्थ अवस्था में आ गए हैं। और कुछ बहुत अधिक विकसित देश हैं जैसे कि स्विट्जरलैंड और फ्रांस जैसे देश जो हैं वो पांचवीं अवस्था में पहुंच गए हैं। यहाँ पर इन देशों की जनसंख्या जो है वो घट रही है। ये दो ऐसी योजनाएं बनाते हैं जिससे कि यहाँ पर जन्म दर को फिर से बढ़ाया जा सके और जनसंख्या को प्रतिस्थापित दर जो है उसके बराबर लाया जा सके। वहीं दोस्तों, ये सिद्धांत जो है बहुत ही वैज्ञानिक है, लेकिन कोई भी चीज़ कितना भी वैज्ञानिक हो इस संसार में उसकी आलोचना तो होती ही है और कुछ ना कुछ मिल जाता है जो कि उसकी आलोचना करने के लिए होता है। तो वहीं इस दोस्तों इस सिद्धांत की आलोचनाएं ये की गई हैं कि ज़रूरी नहीं है कि पहली के बाद दूसरी अवस्था और दूसरी के बाद तीसरी और फिर चौथी और फिर पांचवी, ये अवस्थाएं आए, क्योंकि सामाजिक विकास और आर्थिक विकास के साथ ही यदि चेतना आ जाती है तो चीन जैसे देश ने, यानी कि जहाँ पर जिसने एकदम कानून ही बना दिए कि कोई भी व्यक्ति दो बच्चे से अधिक पैदा ही नहीं कर सकता, यहाँ पर दो बच्चों की जो पॉलिसी अपनाई गई उससे ये अवस्थाएँ जो हैं, यानी कि ये दूसरी से तीसरी ना आकर एकदम ये चौथी अवस्था आ जा, आ गई है, यानी कि जन्म दर एकदम नीचे चली गई है। तो इस तरह से ये चीन का उदाहरण दिया जाता है, वहीं कुछ और देशों का भी उदाहरण दिया जाता है कि ये ज़रूरी नहीं है कि जब जनसंख्या बढ़ेगी, जब आर्थिक विकास होगा तो जनसंख्या बढ़े ना। हो सकता है कि जन्म दर ऊँची ही बनी रहे, लेकिन ये ये स्थिति जो है बहुत दिनों तक नहीं टिकी जा जा सकती, क्योंकि यदि किसी देश का आर्थिक विकास होगा तो वहाँ पर बच्चे जो हैं वो निश्चित ही कम पैदा होंगे, यानी कि ये शक्ति जो प्रजनन क्षमता है वो कम हो जाती है। और ये दिए जो है ये सिद्धांत एक इंडिविजुअल परिवार पर भी अगर लागू हुआ देखा जाए तो भी हो सकता है, क्योंकि यदि कोई पुराना संयुक्त परिवार है तो उसमें आठ और दस बच्चे एक एक दंपत्ति के होते हैं, लेकिन वहीं जब वो परिवार टूट जाता है और एकल परिवार हो जाता है तो उसमें एक दो तीन ही बच्चे होते हैं। और जब ये बहुत ज़्यादा उन्नति करके बाहर चले जाते हैं पढ़ने के लिए या विदेशों में पढ़ते हैं तो एक एक बच्चा भी होना मुश्किल हो जाता है। और कभी-कभी तो कुछ दंपतियों के कोई भी बच्चे नहीं होते हैं, क्योंकि उनका जीवन बहुत ही विलासितापूर्ण जीते हैं और उस बच्चों प्राप्त करने के लिए भी वहाँ पर बहुत ही से ही वो कार्य करते हैं। यानी कि आजकल भी अगर देखा जाए तो उन्नत समाज जो है वहाँ पर एक बच्चे को पैदा करने के लिए, एक बच्चे को जन्म देने के लिए कई तरीके की डॉक्टरी सुविधाओं का सहारा लिया जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से हम देखते हैं कि ये हमारा जो सिद्धांत है बहुत ही वैज्ञानिक है और इसे समझना भी बहुत ही आसान है, क्योंकि जन्म दर और मृत्यु दर को समझ लें, उसके बाद में सामाजिक उन्नति को समझ लें और ये टाइम रेखा और इसमें ये जो है ये कर्व अगर खींचना सीख जाते हैं तो इस तरीके से हम एक दो तीन चार और पाँच अवस्थाओं के बारे में सीख जाते हैं। तो कोई भी हमारा देश जो है वो विकास की इन चार पाँच अवस्थाओं से होकर ही गुजरता है और इन्हीं अवस्थाओं में उसका जनांकिकीय रूपांतरण होता है। यानी कि जैसे जैसे आर्थिक और सामाजिक उन्नति होती है वैसे वैसे उस समाज का जो जनांकिकी अवस्थाएँ हैं वो भी आती हैं। किसी समाज की सामाजिक उन्नति देखकर वहाँ के जनांकिकी रूप को बताया जा सकता है और जनांकिकीय रूप देखकर वहाँ की सामाजिक स्थिति को भी बताया जा सकता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और मिलते हैं अगले वीडियो में शीघ्र ही एक नए टॉपिक के साथ, जिससे तब तक के लिए जय हिंद।